कक्षा दो, रिमझिम, हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंक छः, बहुत हुआ। तो यहाँ पे बारिश बहुत हो रही है ना तो वो कह रहे हैं कि बहुत बारिश हुई। बादल भैया बहुत हुआ। तो बादल जो कि आसमान में होते हैं, जो बारिश की सीजन होती है तब दिखाई देते हैं। कीचड़ कीचड़ पानी पानी, तो बहुत बारिश होती है ना तो मिट्टी में कीचड़ हो जाता है और हर जगह पानी पानी हो जाता है। याद सभी को आई नानी, जैसे कि हम कहते हैं ना कि मम्मी याद आ गई, किसी को मारते हैं तो कहते हैं ना मम्मी याद आ जाएगी, तो उसी तरह से सबको नानी याद आ जाती है। सारा घर रात दिन रात चूहा, जाए कहाँ कहाँ पर खेले, तो हर जगह पानी पानी हो गया तो ये बच्चे खेलेंगे कहाँ पे। तो ये देखो, ये छाता लेके खड़ा है और ये लोग नीचे खेल रहे हैं, तो खेलने की जगह भी सही से नहीं मिल रही है। ठीक है, हर जगह देखो पानी पानी है। ये बिल्ली भी भीगी हुई है। ठीक है, और देखो बच्चे कैसे खेल रहे हैं। तो ये जो पानी है इसके अंदर नौका बनाकर कागज की खेल रहे हैं। ठीक है, तो हर जगह पानी पानी है। घर में फंसे बोरियल झेले, तो घर में फंस गए। ज्यों पिंजरे में मौन सुआ, सूरज दादा धूप खिलाए, यानी कि अब बहुत बारिश हो गई है तो अब सूरज दादा को आना चाहिए और धूप आनी चाहिए। ठीक है, क्योंकि बारिश से बहुत पानी हो गया। जैसे बादल आ जाते हैं आकाश में तो कैसा होता है कि धूप चली जाती है, क्योंकि बादल सूरज को ढंक देते हैं, इसलिए इसलिए अब सूरज दादा धूप खिलाए तो अच्छा रहे। ताल नदी सड़कों से जाए, तो नदी है ना वो सड़कों से जा रही है, मतलब बहुत पानी आ गया है कि जो सड़क है उस पे से भी नदी जा रही है। तुम भी भैया करो दुआ, तो आप भी अब दुआ करिए कि ये बारिश रुक जाए, क्योंकि बारिश बहुत हो गई है। तो देखो ये कुत्ता भी भीग गया है, यहाँ भी पानी पानी हो गया है, पूरे घर के अंदर पानी पानी हो गया है, और बाहर तो बहुत है, रास्ते पर भी पानी पानी हो गया है। ठीक है, तो ये बारिश के लिए ऐसा कहा है। उसके बाद है एक काले मेघा पानी दे, पानी दे, काले मेघा पानी दे। तो जब मेघ बरसता है, बारिश आती है तो पानी आता है। पानी दे गुड़ धानी दे, यानी कि ये जो फसल बनती है वो दे। बरसों खूब झम झमा झम झम, नाचे मोर छमा छम छम। तो जो देखो ये मोर है ना, ये ऐसा होता है, तो ये हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, तो ये नाचता है बारिश आती है तो। तो देखो ये मोर नाच रहा है, अपने पंख पीछे फैलाकर नाच रहा है। ठीक है, सब बच्चे खुश खुश हो गए कि बारिश आई बारिश आई।
खेतों से खलिहानों तक, पर्वत से मैदानों तक। तो पर्वत कैसे होते हैं? बहुत ही ऊंचे होते हैं कि जमीन होती है वो नीचे होती है और पर्वत इस तरह से ऊंचे होते हैं। तो पर्वत और ये, ये जो नीचे होता है जमीन उसको मैदान कहते हैं। तो मैदान और पर्वत दोनों तक बारिश आए। खेतों से खलिहानों तक, खेतों में भी आए खलिहानों में भी आए। धरती को रंग धानी दे, काले मेघा पानी दे। तो धरती पर कोई एक रंग दे दे पानी से, और जो मेघ है यानी कि बादल, उसको कह रहे हैं कि पानी दो। भर दे सारे ताल तलैया, गाए सब मिल छमक छैया। तो बारिश आती है तो सब लोग ताल में आ जाते हैं और गाते हैं, नाचते हैं छमक छैया। हमको नई कहानी दे, सबको दाना पानी दे। तो, तो बारिश आती है तो क्या होता है कि जो फसल होती है वो उगती है, क्योंकि कोई भी पौधा होता है, पेड़ होता है, उसको पानी चाहिए, ठीक है। तो वो बारिश से पानी मिलता है तो फसल होती है, तो सबको दाना पानी मिलता है। और बारिश का पानी होता है वही कुएं में जाता है, नदियों में जाता है। तो बारिश से हमें खाना भी मिलता है और पानी भी मिलता है, ठीक है। इसीलिए कहा है कि हमको नई कहानी दे, सबको दाना पानी दे। पानी दे जिंदगानी दे, काले मेघा पानी दे। यानी कि पानी जल ही जीवन है। आप पानी के बिना नहीं रह सकते कुछ दिन से ज़्यादा, क्योंकि पानी हमें पीने के लिए चाहिए, नहाने के लिए, धोने के लिए, ठीक है। पानी के बहुत सारे इस्तेमाल है जो कि हम रोज करते हैं, ठीक। तो पानी हमें ज़रूरी है। तो पानी जीवन है, तो कह रहा है कि पानी दे जिंदगानी दे, काले मेघा पानी दे। तो जो बा-, बादल को कह रहा है कि हमें पानी दो, पानी सबको चाहिए। तो देखो इसमें मेंढक है, मोर है, बच्चे खुश हो गए। ये नदी में बारिश का पानी जाएगा, सब जो पौधे पेड़ है वो सब खिल खिलाएंगे, ठीक है। तो बच्चे देखो नाच रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो सब खुश है। उसके बाद है सावन का गीत। सावन का झूला इस बार इतना बड़ा डालना जिसमें समा जाए संसार। तो झूला कैसा होता है, जिसपे झूला कुछ इस तरह का होता है जो कि झूमता है एक जगह से। जैसे कि आप बगीचे में खेले होगे तो झूले पे बैठे होगे तो वही झूला होता है। तो सावन का झूला यानी बारिश का झूला। उस डाली पर जो फैली है आसमान के पार, तो आसमान के पार एक डाली है वहां पे। उस रस्सी का कोई न जिसका पारावार, तो वो जो रस्सी है उसका एक पैंग में मंगल ग्रह के द्वार और दूसरी में एकदम अंतरिक्ष के पार। तो हमारे आकाश में ऊपर बादल है, उसके आगे अंतरिक्ष है और उसके आगे मंगल ग्रह है, सूर्य है, तो वो सब बहुत ही दूर है।
ठीक है? तो इसी के लिए के लिए कहा है कि एक बड़ा सा झूला दे दो। जैसे बगीचे में झूला होता है, वो छोटा होता है तो बहुत बड़ा झूला होगा। तो उससे क्या कर सकते हैं? बड़ी रस्सी हो तो जिससे ऐसे झूला डालेंगे कि जैसे ही ये आसमान के ऊपर, अंतरिक्ष के ऊपर और मंगल ग्रह तक पहुँच जाए, ऐसा लंबा झूला। तो ठीक है? तो उसको ऐसा बोल रहे हैं सावन को, सावन यानी कि जो बारिश है उसकी मौसम को, कि इतना बड़ा झूला डालो कि लंबी रस्सी हो और जिससे हम बहुत ही दूर दूर तक जा पाए। ठीक तो ये पूरा बारिश का चित्र दिया हुआ है। ठीक है, सब लोग छाता लेके निकले, रेनकोट लेके पहन के निकले। ठीक है, सड़कों पे पानी आ गया है, बच्चे खेल रहे हैं। तो ये पूरा बारिश का चित्र है।